हेलो प्रिय दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Ashish Chikna में। तो दोस्तों बात करते हैं, आज आपके सामने एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आए हैं। तो दोस्तों इससे पहले मैंने कुछ देर पहले ही एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि जो इंदिरा गांधी हमीरपुर यूनिवर्सिटी ने B A, B S C, B com और MA के दोस्तों रिवाइज डेट शीट दोस्तों डालने की बात कही थी। तो दोस्तों उसकी अपडेट आपके सामने आ चुकी है। तो दोस्तों आप अपने साथियों के साथ जो भी नियर है, कोई भी डियर है, दोस्तों उन तक इस न्यूज़ को पहुंचा दें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि B A pass course fifth semester की बात करते हैं। तो दोस्तों मैंने बताया था तीन घंटे का पेपर होगा। तो दोस्तों देख लो, इसमें तीन घंटे का पेपर लिख भी रखा है। तो इसका टाइम ही रखा गया है साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक का टाइम ही रखा गया है। बात कर रहे हैं B.A. Pass Course की, चाहे वो Reappear का हो, चाहे वो आपके पास इम्प्रूवमेंट का हो। तो दोस्तों अपने अपनी डेट शीट चेक कर ले। पच्चीस तारीख से आपके एग्जाम स्टार्ट हैं और सत्रह तक चलेंगे, जिसमें आपके सामने सब्जेक्ट दे रखा है, पेपर का कोड दे रखा है, पेपर की आईडी दे रखी है। तो दोस्तों काफ़ी कमेंट आ रहे थे, काफ़ी फ़ोन भी आ रहे थे कि सर जो ये डेट शीट है ये कब तक आ जाएगी, किसका क्या संभावना है। तो दोस्तों उसकी डेट शीट अभी कुछ क्षण पहले ही दोस्तों आई थी और वो आपके सामने हम प्रस्तुत कर रहे हैं। तो दोस्तों इसकी पूरी अपडेट जो भी आपके सामने है कि भाई B Com, B A third semester, fifth semester और MA की जो डेट शीट है सारी के सारी दोस्तों एक ही वीडियो में दोस्तों हम लेके आए हैं आपके सामने। तो दोस्तों जो जो विद्यार्थी जिस भी स्ट्रीम में हैं अपनी अपनी डेट शीट देख लें और अपने अपने जो पेपर कोड हैं, पेपर आईडी हैं, वो भी चेक कर लें कि आपका पेपर कब का है। तो दोस्तों पच्चीस से पेपर स्टार्ट हैं। बात कर रहे हैं हम B.A. Pass Course fifth semester की। तो दोस्तों पच्चीस का आपके पास पच्चीस से सत्रह तक ये बात की हमने B.A. Pass Course सब्जेक्ट आप देख सकते हैं, इसमें अपना अपना देख लें। फिर बात करते हैं इससे आगे, इससे आगे बात करते हैं B.A. Pass Course third semester की। तो दोस्तों B.A. Pass Course third semester का भी उसी प्रकार है, साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े बारह बजे तक का टाइम ही रहेगा। बात करते हैं छब्बीस तारीख से इनके एग्जाम स्टार्ट हैं और कब खत्म होंगे, अठारह तक इनके एग्जाम चलेंगे, अठारह मार्च तक। तो बात करते हैं छब्बीस तारीख का आपका एग्जाम रहेगा वो इंग्लिश का रहेगा, एक तारीख का आपका हिंदी का रहेगा। फिर बात करते हैं आपके पास जिनके पास Additional है उनका Additional का इंग्लिश का रहेगा। बात करते हैं तीन तारीख का आपका दोस्तों रहेगा principle of the political science का। फिर बात करते हैं उससे बाद में जिनके पास पॉलिटिकल साइंस नहीं वो फिजिकल का। बात करते हैं पाँच तारीख का आपका पास मैथ का, एडवांस कैलकुलस का। आठ तारीख का आपका क्या रहेगा होम साइंस का। फिर बात करते हैं दस तारीख का आपका mathematics second partial derivative पार्शियल डिफरेंशिएशन इक्वेशन। फिर बात करते हैं तेरह तारीख का आपका हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जो आपके पास, जिनके पास ये है, जिनके पास ये नहीं है वो साइकोलॉजी का। फिर बात करते हैं सोलह तारीख का आपका मैथ का, स्टैटिक मैथ का रहेगा। अठारह तारीख का आपका हिंदी, और जिनके पास संस्कृत है वो संस्कृत का रहेगा। ये हमने बात की BA pass course third semester की। अब बात करते हैं इससे आगे। तो दोस्तों B S C third semester की बात कर रही है, चाहे वो रीअपियर का बंदा हो, चाहे इम्प्रूवमेंट का हो, चाहे दोस्तों Pass Course का हो, सभी के बात करें हम। तो इनका पेपर का टाइमिंग चेंज किया गया है, इनका दो बजे से लेके पाँच बजे तक का बीच में रखा गया है। बीएससी थर्ड सेमेस्टर की बात कर रहे हैं। अब बात करते हैं छब्बीस तारीख का जो आपका एग्जाम रहेगा वो आपका हिंदी का रहेगा, जिसमें आपका पेपर कोड भी गिवन है और पेपर आईडी भी गिवन है, आप देख सकते हैं। जिन्होंने हिंदी ले रखी है या फिर जिन्होंने संस्कृत ले रखी है उसके अकॉर्डिंग है। फिर बात करते हैं एक तारीख का आपका केमिस्ट्री का इनऑर्गेनिक का रहेगा। तीन तारीख का आपका फिजिक्स का जो आपके पास कंप्यूटर प्रोग्रामिंग थर्मोडायनेमिक्स का है, और जिनके पास बॉटनी है उनका बॉटनी का रहेगा। पाँच तारीख का आपका जो एग्जाम है वो मैथमेटिक्स एडवांस कैलकुलस का रहेगा। जिनके पास जूलॉजी है उनके पास जूलॉजी का फर्स्ट का रहेगा। फिर बात करते हैं आठ तारीख का। आठ तारीख का आपके पास केमिस्ट्री सेकंड है, जो आपके पास आपके सामने फिजिकल केमिस्ट्री है। फिर दस तारीख का फिजिक्स ऑप्टिक्स का है, बारह तारीख का केमिस्ट्री ऑर्गेनिक का है, पंद्रह तारीख का मैथमेटिक्स का है और सत्रह तारीख का दोबारा मैथमेटिक्स का है। फिर बात करते हैं आपके सामने B S C pass course third semester की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों थर्ड सेमेस्टर में मैंने आपको बताया कि भाई क्या क्या चीज़ें हैं दोस्तों, मैंने आपको बताया अब ये जूलॉजी वाले दोस्तों रह गए थे, ये जूलॉजी वाले एक बार दोबारा देख लें कि जूलॉजी का आपका कब का रहेगा। तो दोस्तों ये बाकी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों जूलॉजी वाले और सुन लें, जिनके पास है ये, जिनके पास बायो ले रखी है, बायो का भी हम बता रहे हैं, जिनके पास बायो को बोलते हैं मेडिकल। दोस्तों बीएससी मेडिकल की डेट शीट भी इसी में ही है, बीएससी। तो दोस्तों मैं बताता हूँ आपके सामने, जिनके पास देखो भाई हिंदी और संस्कृत में तो आपके पास Additional रहता ही है। एक तारीख का आपके पास उसी प्रकार इसमें देख सकते हैं आप, तीन तारीख का भी देख सकते हैं, पाँच तारीख का भी आपके पास है। तो दोस्तों तीन तारीख से आपके पास बॉटनी, एक तारीख का जूलॉजी, पाँच तारीख का बॉटनी जूलॉजी फर्स्ट है जो आपके पास लाइफ एंड डाइवर्सिटी सिस्टम आपके पास है। फिर बात करते हैं आठ तारीख का आपके पास है और बॉटनी सेकंड का दस तारीख का। फिर बात करते हैं जूलॉजी का, जूलॉजी का आपके सामने पंद्रह तारीख का है। तो दोस्तों ये आपके सामने हमने दोनों अपडेट बता दी है कि भाई जो मेडिकल का या फिर जो नॉन मेडिकल का, दोनों की अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम से देने दे रहे हैं हम दो, हम दोस्तों। तो दोस्तों जो भी आपके नियर और डियर जो भी साथी हैं उन तक इस न्यूज़ को पहुंचा दें कि ताकि किसी को भी ये नहीं लगे कि भाई आपके जो एग्जाम है वो उन्नीस से होने थे, वो उन्नीस से हैं। दोस्तों उन्नीस से नहीं है, पच्चीस से प्रारंभ हो, हो चुके हैं।
फिर बात करते हैं B Com pass course third semester और फिफ्थ सेमेस्टर की बात करते हैं। तो दोस्तों दोनों का टाइमिंग रखा गया है साढ़े नौ बजे से साढ़े लेके साढ़े बारह बजे तक का बीच में। अब दो तारीख का आपका एग्जाम है, वो आपका एग्जाम दोस्तों बात करें हम सबसे पहले थर्ड सेमेस्टर की, तो दोस्तों दो तारीख का आपका एग्जाम है और पंद्रह तारीख तक आपके एग्जाम चलेंगे। ये आपका अपर पार्ट है और नीचे वाला पार्ट में आपके सामने B Com fifth semester pass course की बात करें हमें, तो उसमें आपके पास तीन तारीख से स्टार्ट है और सोलह तारीख तक आपके चलेंगे एग्जाम। इसमें आपका पेपर आईडी, पेपर कोड सारे गिवन है और डेट भी मेंशन है। तो दोस्तों आपके जो टाइम ही रहेगा वो पेपर का वो तीन घंटे का। हमने आपको वीडियो के माध्यम से बताया भी था कि भैया आपका जो पेपर का टाइमिंग है वो तीन घंटे का रहेगा। तो दोस्तों अपने अपने जो सब्जेक्ट हैं वो आप देख सकते हैं, यहाँ पे सारे के सारी अपडेट आपके सामने हम लेके आए हैं। तो दोस्तों थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर की हमने इस वीडियो में बात की है। जो भी आपके साथी हैं उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचा दें ताकि उनको पता लग सके कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर को छोड़ के थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर की डेट शीट आपके पास रिवाइज डेट शीट। रिवाइज का मतलब क्या होता है, कई कई बच्चों मेरे पास ये भी पता करे थे कि सर रिवाइज का मतलब क्या, रिवाइज का मतलब होता है बेटा दोबारी दोबारी आपकी डेट शीट आ चुकी है। अब बात करते हैं इससे आगे MA की। तो दोस्तों MA की बात कर रहे हैं तो आपके सामने MA M.COM, MA हो चाहे M.COM हो, उनके पेपर स्टार्ट हैं वो साढ़े नौ बजे से लेके साढ़े बारह बजे तक का टाइमिंग रखा गया है। उनके पेपर पच्चीस तारीख से स्टार्ट हैं, पहले उनके पेपर बीस तारीख से स्टार्ट थे। अब दोस्तों पाँच दिन का बढ़ा दिया गया है रिवाइज डेट शीट में। तो दोस्तों पच्चीस तारीख से उनके एग्जाम स्टार्ट हैं। तो उसमें आपका आपके सामने दोस्तों दे रखे हैं सब्जेक्ट, दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पूरे के पूरे हम लेके आए हैं, पूरे के पूरे गिवन हैं। तो बात करते हैं पच्चीस तारीख का आपके पास इकोनॉमिक्स का पेपर रहेगा। फिर बात करते हैं जिनके पास इकोनॉमिक्स नहीं है उन, उनका रहेगा ये इनका हिंदी का रहेगा, और जिनके पास हिस्ट्री है उनका हिस्ट्री का पच्चीस तारीख को ही रहेगा। और दोस्तों जिनके पास इंग्लिश है वो उनका इंग्लिश का रहेगा। तो दोस्तों आपको पता है भाई MA, MA का मतलब क्या है, मतलब है मास्टर डिग्री में आपके पास एक सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट दोस्तों रहता है। दोस्तों एक सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपके पास नोमेनक्लेचर क्या है उसके आप यहाँ से देख सकते हैं भाई आपका हिंदी का कौन सी हिंदी का है, इंग्लिश का कौन सी इंग्लिश का है। तो दोस्तों जैसे आपको पता है भाई आपके मास्टर डिग्री में क्या हो जाते हैं, एक सब्जेक्ट हो जाता है, एक सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उनके एग्जाम आपके पास जो पेपर हैं वो अलग अलग होते हैं। उसी प्रकार आपके सामने ये पूरी की पूरी गिवन वीडियो हम लेके आए हैं जिसको आप देख सकें इजीली।
अब बात कर रहे थे आपके सामने, उससे अगला जो पेपर है वो आपका सत्ताईस तारीख का रहेगा। सत्ताईस तारीख का आपका उसी प्रकार इको का है, जिसको आप इकोनॉमिक्स बोलते हैं, हिंदी बोलते हैं, हिस्ट्री बोलते हैं, MA का है, फिर आपके सामने M.COM, फिर आपके सामने इंग्लिश या फिर योगा। तो दोस्तों सारी अपडेट आपके सामने इस वीडियो के माध्यम से हम लेके आए हैं। तो दोस्तों जो भी आपके साथी हैं उन तक भी इस वीडियो को दोस्तों पहुंचाने का कष्ट करें आप, ताकि उनको भी पता लग सके कि आपकी रिवाइज डेट शीट है वो अपडेट हो चुकी है I G U dot A C dot in की वेबसाइट के ऊपर। दोस्तों वेबसाइट को देखते हुए हमने आपके सामने सबसे पहले इंफॉर्मेशन लेके आए हैं आपके सामने, ताकि आपको एक भी क्षण का देरी न हो और आपको पता लग सके कि आपके जो एग्जाम है वो कब तक हैं। तो दोस्तों उसी प्रकार दो तारीख की अपडेट में आप एग्जाम दे सकते हैं, सारे के सारे अपडेट आपके सामने हम लेके आए हैं। तो दोस्तों दो तारीख का आपको उसी प्रकार पेपर आईडी पहले सबसे पहले डेट दे रखी है, डेट दो तारीख के। फिर आपके सामने दोस्तों सब्जेक्ट दे रखा है, सब्जेक्ट के बाद इसका सब्जेक्ट का क्या नाम है, कि नाम के बाद इसका पेपर की आपके पास क्या कोड है, क्या उसके बाद क्या आईडी है, सारे के सारे अपडेट आपको सामने हम लेके आए हैं। तो दोस्तों जो भी आपके साथी हैं उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं कि उनको भी पता लग सके कि बी को BA third semester, BA fifth semester, BSc third semester और उसके बाद B S C fifth semester, उसी प्रकार B.COM थर्ड सेमेस्टर, उसी प्रकार B.COM में फिफ्थ सेमेस्टर। और दोस्तों बात हमने की अभी फ़िलहाल कर रहे हैं MA की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों उनके जो एग्जाम की डेट शीट है वो आ दोस्तों आ चुकी है, आप दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से देख भी सकते हैं। तो दोस्तों आज की ही डेट में ये नोटिस आया था कि भाई जो मैंने इससे पहले वाले डाला था कि भाई जो इससे पहले वाली वीडियो मैंने डाला था कि भाई जो आपके एग्जाम है वो दोस्तों रिवाइज डेट शीट उनकी उन्नीस से होनी थी, पर उन्नीस से नहीं है, आपके पच्चीस तारीख से स्टार्ट है। दोस्तों आप देख सकते देख भी सकते हैं आपके पच्चीस से इसमें जो एग्जाम है सभी का मैंने बता दिया कि वे B.A जो आपके पास जैसे ओल्ड सेमेस्टर है, ओल्ड सेमेस्टर जैसे आपके पास तीन और पाँच केवल आपको छोड़ के पहले सेमेस्टर, क्योंकि पहले के पेपर अभी से क्यों नहीं है, क्योंकि उनके जो एडमिशन के डेट थी तो दोस्तों उनकी वो लास्ट तक थी। तो दोस्तों इनके जो पेपर चलते रहेंगे, चलते चलते दोस्तों उसी प्रकार उसके बीच में आ जाएगी। आप किसी प्रकार टेंशन न लें, अपनी तैयारी रेगुलर वे से करते रहें। और जो आपके पास कई मेरे पास कमेंट ये भी आ रहे थे कि सर हमारे जो रोल नंबर हैं वो कहाँ से अपलोड होंगे, कहाँ से क्या पता लगेगा। तो दोस्तों जो जो साथी जहां से, जो जो साथी जहां से, दोबारा रिपीट कर रहा हूं मैं, जो जो साथी जहां से अपने कॉलेज में दोस्तों आपके जो भी कॉलेज से कर रहे हैं वहां से आपके रोल नंबर मिलेंगे। आप वहां से संपर्क कर लें कि वहां से पता कर लें कि सर मैं ये इस समय इस में हूँ, स्ट्रीम में हूँ, तो मेरे रोल नंबर आ चुके हैं या नहीं आ चुके हैं। तो दोस्तों वहां से आपको पूरी जानकारी दे देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों इससे आगे छः तारीख की बात करते हैं। दोस्तों छः तारीख का आपका एग्जाम रहेगा, आप देख भी सकते हैं दोस्तों सारे के सारे अपडेट है। छः के बाद आपका नौ का, तो दोस्तों जो भी अपडेट है किसी भी प्रकार की हो तो दोस्तों आपको इस वीडियो के माध्यम दोस्तों आपको मिलेगी और दोस्तों आपको मिल भी रही है। दोस्तों जो भी अपडेट होती है कि चाहिए आपके पास पेपर फर्स्ट सेमेस्टर के जैसे अभी स्टार्ट होंगे तो दोस्तों उनकी भी अपडेट आपको आपके चैनल के माध्यम से सबसे पहले हम पहुंचाने का कष्ट करते हैं। तो दोस्तों आपसे निवेदन है आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर कीजिए ताकि दोस्तों सभी को पता लग सके कि आपके जो भी एग्जाम हैं वो दोस्तों कब तक हैं और कब से स्टार्ट हैं। सारी अपडेट आपको इस रिवाइज वीडियो की डेट शीट में दोस्तों आपको मिल रही है। तो दोस्तों ऐसे जो भी आगे जो भी डेट शीट होगी तो दोस्तों आप लोगों को पता है भाई ये यूनिवर्सिटी सबसे पहले निकाल देती है और बार बार फिर क्या करती है इसको रिवाइज रिवाइज रिवाइज। तो दोस्तों दो बार तो रिवाइज हो चुका, तो दोस्तों क्या पता आगे थर्ड बार भी क्या कर दे, रिवाइज कर दे। तो दोस्तों ऐसे ही आप लोगों को पता है भाई ये यूनिवर्सिटी सबसे पहले तो निकाल देती है और फिर रिवाइज रिवाइज, बच्चे भी परेशान हो जाते हैं कि आपके सामने रहेगी क्या इसकी डेट शीट रहेगी। तो दोस्तों जो भी अपडेट हम तो दोस्तों जो साइट के माध्यम से देखते हैं, आप लोगों को पता है भाई I G U dot A C dot in इसकी साइट है। जैसे आप इस साइट के ऊपर देखेंगे तो दोस्तों जो आपके पास राइट हैंड साइड में आपको सारे के सारे इनबॉक्स में गिवन मिलती है कि आप एग्जाम की डेट शीट देखना चाहते हैं या आप रिजल्ट देखना चाहते हैं, तो दोस्तों सारी अपडेट आपको मिलती हैं। आ, तो दोस्तों जो भी आपके जैसे आने वाले भविष्य में बात करते हैं, जो भी जैसे आप देखते हैं भाई आपके पास जो गवर्नमेंट जॉब से लेके लगा लो, चाहे आपके पास यूनिवर्सिटी है लेके लगा लो, तो दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन आप तक हम पहुंचाने की कष्ट करते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं जो MA के बारह तारीख की बात करते हैं। अब बारह तारीख को जो आपका एग्जाम रहेगा वो M.COM का रहेगा। M.COM जो आपके पास ओल्ड है, ओल्ड मतलब मैंने बताया कि ओल्ड का मतलब यहाँ पे क्या है, रीअपियर का, चाहे वो रीअपियर का हो चाहे वो इम्प्रूवमेंट का हो।
तो दोस्तों ओल्ड का मतलब वो होता है, और दोस्तों जो आपके पास सिंपल हैं, सीधे हैं, तो दोस्तों सत्रह तक इसके पेपर चलेंगे MA के। रिवाइज डेट शीट है तो दोस्तों कैसी लगी आप जरूर कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए कि इसमें है कि B A, B S C, B com और MA की जो डेट शीट है वो दोस्तों आ चुकी है। वो तो दोस्तों आपने जो भी साथी हैं नियर और डियर हैं उन तक ज़रूर पहुंचाएं ताकि उनको ही पता लग सके कि उनके जो एग्जाम हैं वो दोस्तों 25 तारीख से प्रारंभ होने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए आपके लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हर अपडेट आप प्राप्त कर सकें। इतना ही आज के लिए।